Welcome Friends! Basic Automobile Training Channel में आपका Welcome है Friends, आज के लेक्शन में हम जानेंगे Combustion Chambers के बारे में Combustion Chambers क्या होता है आयो तो start करते हैं What is Combustion Chambers Combustion Chambers is the space enclosed between the piston head at cylinder head when the piston is at the top head position कहा है कि जब पिस्टन का पोजिशन तीरी सी पे हो तो उस समय में पिस्टन हेड और सिलिंडर हेड के बीच जो एस्पेस होता है उसी एस्पेस को हम कमबस्चन चैमबर बोते हैं के लिए हैं एक पर फेस लादा, पिस्टन जब टीरिसी के पोजिशन पे हो, बतब टॉपड़ पोजिशन पे हो, तो पिस्टन हेड और सिलिंडर हेड के पीछ जो स्पेस होता है, उसी एसपेस को हम कमश्टन जेमबर गोलते हैं. तो फ्रेंड्स देखिए, यहां हमारा यह इन पिस्टन है, यह 배ूँ है यह ilihm है, यह कनेक्टिक रॉड, यह क्रेंक्ट सार्फ, यह फ्लाइडिल है, चिक है, यहां देखिए पिस्टन का जो पोजेशन है, बिल्कुल TTC पे है, पिस्टन का पोजेशन TVC पे है, चिक है, तो cylinder head के बीच जो space है इसी space को हम बोलते हैं combustion chamber और हमारा इसी space पे क्या होता है fuel का burning होता है fuel जो burn होता है इसी space पे होता है तो आप ये बताइए कि piston TDC के position पे कब होगा इस ट्रॉक में जब वो compression stroke में हो compression stroke में ही तो piston क्या होता है PVC से TDC की और जाती है तो उस position में क्या होता है BDC से TDC की और piston जाती है कौन से stroke में तो compression stroke में उस situation में क्या होता है कि हमारा जो ये जो उपर वाला piston head और cylinder head इस तोनों के बीच जो space होगा उसी space को हम combustion chamber कहते हैं friends इसी combustion chamber में हमारा fuel का burning होता है और आपको पहले वीडियो में बता चुके है fuel का burning होता है और diesel engine में क्या होता है air diesel engine में सिर्फ और air की cylinder के अंदर आता है ठीक है इस बाहर से तो inlet valve से और ये exhaust valve diesel engine में fresh air inlet valve होके cylinder के अंदर आती है ठीक है और exhaust valve में burn gases बाहर जाती है लेकिन petrol engine में क्या होता है air or fuel का mixture cylinder में आता है ठीक है कुन से cylinder में क्या तो combustion chamber में आता है क्लिए रहे तो अभी देखे पिस्टन बीडिसी से टीडिसी की और जाएगी compression stroke में उस situation उस समय में क्या होगा कि अगर pistol head और cylinder head के बीड़ जो gap होगा जो space होगा उसी space को combustion chamber के आते हैं chemical energy को यह heat energy को जाए तो chemical energy को क्या करता है heat energy में convert करता है तब यह हम उस mechanical energy को हम किसी किसी चीज में worth मिलाते है तो हमदा flywheel घूमता है connecting to progressive calculating force को क्या करता है rotational motion में Convert कर देता है कौन तो यही crank sound connecting rod के side समय सीड़ी पिस्टन से करता है वा क्रेंग साथ को करता है थे करता है अब क्या करता है अब करता है रोचेंट करले के आगे बात जो है जो पावर जो है ना एनर्जी वो फ्राइविल पर आती और फ्राइविल का यूज़ वील पर करते हैं जैसे कि ये देखिए ये हमारा पिस्टन है ये हमारा केर पिस्टन है और ये जो एक मिनट है ये जो देख रहे हैं रही है ये हुवा पिस्टन कर राता है और सिलिंडर के है पिस्ट disinfect अब यह पिस्टन हीट का सर्पेस और सिलेंडर हीट के सर्पेस के बीच में जो एस्पेस होगा इसी एस्पेस को हम कुलते हैं क्या होते हैं और इसी प्रेंग होता है पेटोल एंजिन में एर फ्यूल मिक्चर आएगा और डीजल एंजिन में सिर्फ एर आएगा किस रास्कर से होगे तो इलेट वॉल्फ के बूप चीक है और एक जोस्ट वॉल्फ से बढ़ गया से पाहड़ हो जाएगी तो किलिक रहे है कमबस्टन चैंबर के बाड़े मैं जब अगर पिस्टन का पोजिशन टॉक पोजिशन पे हो तो उस समय में पिस्टन हेड और सिलिंडर हेड के बीच जो एसपेस होता है उसी एसपेस को अब क्या होते हैं कमबस्टन चैंबर होते हैं और यही कमबस्टन चैंबर में हमारा फिल का बर्णिंग होता है ठीक है इ तो फ्रेंट्स आज के वीडियो में इतना ही, अगर वीडियो आपको अच्छा लगए तो प्लीज आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजें, काफी और दी वीडियो हम जांते रहेंगे, जो कि जो भी इस्टूडियूंट है, आईडिया के स्टूडियंट्स है, पॉल्टे